Hey guys, welcome back to our channel GADRE'S MATHS FOUNDATION and Brain Gym. अब होगा maths का टेंशन दूर। So watch this video till the end and see you at the end of the video. So let's get started.
Hello everyone, welcome back again. Scholarship में cube root के ऊपर किस तरह से एग्जांपल्स दिए जाते हैं और उन्हें हमें कम समय में किस तरह से सॉल्व करना है, आज हम यहाँ देखने वाले हैं। जैसे एक एग्जांपल आपको दिया, एग्जांपल है cube root of 1331 plus cube root of 2197 upon square root of 36। अब इस एग्जाम्पल को हमें सॉल्व करना है, तो हमें तो पता नहीं है 1331 किसका क्यूब है या 2197 किसका क्यूब है, क्योंकि जब तक पता नहीं चलेगा हम उसका आंसर नहीं फाइंड कर सकते। तो उसका एक आसान तरीका है, यहाँ पे देखो यूनिट प्लेस पे कितना है, 1 है। इसका मतलब ये जिस नंबर का क्यूब होगा उसके यूनिट प्लेस पे भी 1 होगा। Got it? अब सबसे पहले देखो ये 1000 के ऊपर के नंबर है, अगर आप 10 का क्यूब करोगे तो आपको 1000 मिलेगा। इसका मतलब ये नंबर 10 के आगे की है। अब 10 के आगे कौन सी नंबर है जिसके यूनिट प्लेस पे 1 है, तो that is 11 है, क्योंकि ये जो क्यूब है वो 10 के आगे है और 20 के पहले का है। ठीक है, सो क्योंकि 20 का अगर आप क्यूब करोगे तो 400 into 20 that is equal to 8000 आता है। इसलिए मैंने कहा कि ये जो क्यूब है ये इन बिटवीन 10 एंड 20 है। सो it means that ये जो है क्यूब रूट, इसका क्यूब रूट हो गया 11 प्लस इसका जो क्यूब रूट है 2197, मतलब ये जिसका क्यूब है वो नंबर कौन सी है, तो आप इसके लिए देखो यूनिट प्लेस पे 7 है। अब अगर जो क्यूबिक नंबर होती है जिसके यूनिट प्लेस पे 7 है तो वो किसका हो सकती है, तो वो हो सकती है 3 का। मतलब जिस नंबर का वो क्यूब है उसके यूनिट प्लेस पे 3 रहेगा। Got it? तो ये नंबर अभी 10 के ऊपर की है और 20 के पहले की है, तो कौन सी ऐसी नंबर है जिस 10 के आगे जिसके यूनिट प्लेस पे 3 है, so that is 13। It means that 13 का अगर आप क्यूब करोगे तो आपको 2197 मिलेगा। So here we will write cube root of 2197 is 13 upon square root of 36 is 6, that is equal to 11 plus 13 करो, यहाँ पे 24 upon 6 that is equal to 4। हो गया ना आसान। नेक्स्ट एक और एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल है हमारा नेक्स्ट, जिसमें हमें क्यूब रूट फाइंड करना है। क्यूब रूट 46.656 अपॉन 1.728। अब इसके लिए आपको एक कंडीशन दी है। कंडीशन क्या है, जैसे 27 मल्टीप्लाई 1728 is equal to 46656। अगर ऐसा है तो हमें इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। अब आप इन नंबर्स को देखो, जैसे ये 27 देखो, ये किसका क्यूब है, तो ये 3 का क्यूब है। मल्टीप्लाई 1728 किसका क्यूब है हमें पता नहीं, लेकिन इसके यूनिट प्लेस पे देखो कितना है, तो वो 8 है। अब जिसके जो क्यूबिक नंबर होती है, जिसके यूनिट प्लेस पे 8 होता है, वो नंबर किसका क्यूब होती है, मतलब उसके यूनिट प्लेस पे कौन सा डिजिट होता है, तो वो होता है 2। ठीक है, तो यहाँ ये नंबर जिसका क्यूब है उसकी हमें यूनिट प्लेस तो मिल गई, हमें टेंस प्लेस नहीं मिली अभी तक। अब आप ये देखो 1728, ये फिर से 10 के आगे के नंबर और 20 के पहले के नंबर का क्यूब है। अब 10 के आगे कौन सी ऐसी नंबर है जिसका क्यूब 1728 आ सकता है, तो वो नंबर हो गया फिर 12। ओके, तो 12 का क्यूब आएगा 1728। तो इनका अगर आंसर लो तो 46656 होगा। अब ये नंबर किसका क्यूब है ये हमें पता नहीं, तो आप इससे पता लगा सकते हो, दोनों का पावर सेम है तो 3 इंटू 12 करो और उसका power 3, that is equal to 12 3 36। तो 36 का पावर 3 होता है 46656। अब इसका यूज यहाँ हम करेंगे, that is equal to, अब यहाँ देखो डेसिमल के बाद 3 डिजिट है, तो इसका जो cube root आएगा उसमें डेसिमल एक डिजिट के बाद रहेगा। ठीक है, सो 46 और 656 इसका cube root हो जाएगा 36, यानी 3.6। ओके, क्योंकि डेसिमल यहाँ 3 डिजिट के बाद है तो इस cube root में एक डिजिट के बाद रहेगा। 1728, 1728 किसका था, 12 का क्यूब था, तो इसका आंसर रहेगा 1.2। मिल गया cube root. और 12 से 36 को डिवाइड करो तो 3 आया, डेसिमल पॉइंट।
सो कैसा लगा आपको हमारा आज का वीडियो? अगर आपको हमारा आज का वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वो बेल भी बजा देना ताकि आपको पता चले कि हमारा नेक्स्ट वीडियो कब आया है, और इस वीडियो को शेयर भी कर देना। तब तक के लिए take care and bye bye.